नमस्कार दोस्त, मैं मनीष वर्मा, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। जल्दी से दोस्तों फोकस करवा देता हूं मैं एक बार, और जल्दी से दोस्तों एक बार जल्दी से एक बार सभी बच्चे ज्वाइन हो जाए। आज की इस क्लास के अंदर हम लाइव बात करने वाले हैं NIOS Class 10th painting के ऊपर। तो पेंटिंग सब्जेक्ट बड़ा खतरनाक सब्जेक्ट है, अगर आपने दोस्त पढ़ा कुछ भी नहीं है ना तो बहुत हानिकारक हो जाएगा आपके लिए। इसलिए आपको जल्दी से क्या करना है, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके लिए कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आया हूं। ये है दोस्त हिंदी मीडियम में और बगल में आपको मिल जाएगा इंग्लिश मीडियम में। तो मैं दोनों ही बच्चों के लिए दोस्त करने वाला हूँ। ये हमारा पेंटिंग का गोल्डन सीरीज है जो कि दोस्त मैंने खुद लिखा है, यहाँ पे दिख जाएगा आपको, रिटर्न बाय मनीष वर्मा। और दोस्त इसको लिखने में लगभग मेरे को बहुत टाइम लगा, इसलिए मैं आज रात को लेट नाइट में लाइव क्लास ले रहा हूँ ताकि मैं आपको पेंटिंग के ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थोड़ा सा बताऊं और जल्दी से आपको मैं ओवरव्यू दे दूं कि पेपर आपको कैसा आता है, कैसे आपको देना है। और इस तरीके दोस्त हमारा ये पेपर होने वाला है। इसको डाउनलोड करने का हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर है। जो भी आपका मीडियम है दोस्त जल्दी से एक बार डाउनलोड कर लो, अगर आपके हाथ से रह गया ना तो गड़बड़ हो जाएगा दोस्त। गड़बड़ क्या होगा यार बताओ यार, मैंने माइक की अपने यहाँ पे सेट नहीं किया। दोस्तों वॉइस कैसे आ रही है, मेरी वॉइस क्लियर आ रही है, वीडियो क्वालिटी क्लियर आ रही है, जल्दी बताइए एक बार। हेलो हेलो हेलो, कैसे हो आप सभी लोग? आज इंग्लिश का पेपर था, कैसे गया आप सभी का नीचे कमेंट बॉक्स में बताएं। और आज और आज की ये जो स्पेशल क्लास में ले रहा हूँ लेट नाइट, ये पेंटिंग Class 10th की होने वाली है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस, क्योंकि मैं गोल्डन सीरीज को डिस्कस करने वाला हूँ जिसके अंदर लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर मतलब चैप्टर वाइज इसके अंदर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुके हैं। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दो, इसको गोल्डन सीरीज कहा जाता है, जो मैं आपको यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिखा रहा हूँ। हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में ही आप डाउनलोड कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। प्लस जिन्होंने हमारा ग्रुप ज्वाइन कर रखा है, जिन्होंने हमारा ऑनलाइन क्लास क्लास ज्वाइन कर रखा है, उनको दोस्त ये फ्री में मिल जाता है, आप सबको फ्री में मिल भी गया होगा। आज मैं आपको पैटर्न थोड़ा एग्जाम्स के बारे में बता देता हूँ कि करके क्या आना है। कल मैं लूंगा एसएसटी की क्लास, सोशल साइंस की क्लास, टेंशन मतलब पूरा चोपड़ा साफ कर दूंगा, जो बताऊंगा exam में आएगा अच्छे से पढ़ना है कल, ठीक है। आज जल्दी से पहले हम पेंटिंग करते हैं, कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, छोटे मोटे दिक्कतें होते रहती है, है ना। आज जो इंग्लिश का पेपर था उसमें जिसका सेट ए था उनका पेपर किसी का अच्छा नहीं गया, किसी का अच्छा गया। बी बाय सेट तो मोस्टली इजी पेपर था, सी सेट का पेपर बहुत अच्छा पेपर गया है, है ना। तो सेट का भी डिफरेंस हो जाता है यहाँ पे, अगर ए सेट है तो कभी कभार वो थोड़ा टफ बन जाता है, बी सेट का भी थोड़ा इजी बन जाता है, सी सेट का भी हार्ड बन जाता है। तो टेंशन मत लीजिए दोस्त, ऐसी ऐसी बातें तो होती रहती है यार। आपको अपनी प्रिपरेशन इस तरीके से करना है कि आपको ये लगे कि नहीं भाई जो मैंने पढ़ रखा है वो बेस्ट है और क्वेश्चन कैसे भी आ जाए बना के लिख दूंगा मैं। आज दोस्त जो हम बात करने वाले हैं पेंटिंग सब्जेक्ट की, NIOS board के अंदर मोस्टली बच्चों के पास ये पेंटिंग सब्जेक्ट होता है।
एनओएस के अंदर दोस्त जो भी बच्चा आता है वो ये पेंटिंग सब्जेक्ट जरूर लेता है। ऐसा क्यों है? इस पेंटिंग के अंदर एक राज छुपा हुआ है। राज क्या है दोस्त? क्योंकि इसका जो प्रैक्टिकल होता है वो सेवेंटी मार्क्स का होता है और जिसका थ्योरी होता है दोस्त वो सिर्फ थर्टी मार्क्स का होता है। थर्टी का वन थर्ड हम बोले तो आपको इस थर्टी में से इलेवन मार्क्स भी दोस्तों मिल गए। अगर आपके ग्यारह नंबर आ गए पेपर में है पास। अब क्या है, आपको ग्यारह नंबर लाना है कैसे भी करके। ग्यारह में से मान लो कि आपके टीएमए में पांच नंबर है और छह नंबर आपके पेपर में आ गए, छह पांच ग्यारह प्लस ये लो भाई आप पास हो गए, समझे। तो पेंटिंग का पेपर आपको बहुत इजी तरीके से आप निकाल लोगे दोस्तों। छह नंबर मुझे लगता है कि दोस्तों आप मतलब कि हद मार्क कुछ पढ़ के भी ना जाओ ना तो छह तो यूं ले आओगे, क्योंकि पेंटिंग आपके हिस्ट्री से जुड़ा हुआ है। चलिए अब हम जानते हैं कि कैसे क्वेश्चंस आते हैं, क्योंकि दोस्तों मैं गोल्डन सीरीज आपको दिखाने वाला हूँ। इस गोल्डन सीरीज के अंदर ये जो पेपर आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर भी इसके अंदर मैंने सोल्व किए हुए हैं। जितने भी लगभग टेन ईयर्स के क्वेश्चन पेपर, लास्ट दस साल के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको देखा है। प्लस दोस्त आपके जो चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है इसमें दोस्त मैंने आपको सॉल्व करके दिया हुआ है। ठीक है दोस्त, तो ये हिंदी इंग्लिश मीडियम दोनों में ही है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। टाइम बहुत कम है। अगर दोस्त आपने exam के ठीक एक से दो घंटे पहले भी, फिर से बता रहा हूं मैं, पेंटिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आपने जस्ट exam से एक घंटे या दो घंटे पहले भी एक बार पढ़ लिया ना दोस्त अच्छे से, जो मैं ये क्वेश्चन दे रहा हूँ, तो एग्जाम्स में आपके पूरे पूरे मार्क्स आएंगे। दोस्त आप खुद से देखो, तीन नंबर तीस नंबर का पेपर होता है ये थ्योरी का, तीस में से छह नंबर का आपका टीएमए होता है। ठीक है, थ्योरी में से टीएमए को मार्क्स दिया जाता है, ध्यान रखना आप सबको, बहुत बच्चों को पता नहीं होता ये। तो जो पेंटिंग का टीएमए है वो सिर्फ छह नंबर का ही होता है। बच गया दोस्तों चौबीस नंबर। अब चौबीस नंबर में से आपको वन थर्ड या मान लो दोस्त अभी मैंने आपको बताया ग्यारह में से पास होना है, आपके अगर आठ भी आ जाए, छह भी आ जाए, पांच भी आ जाए, कितने मार्क्स आ जाए दोस्त, पास तो आप पेंटिंग में हो ही जाओगे, इसलिए बता रहा हूँ मैं आप सभी को। चलिए पहले अब हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को पहले डिस्कस कर लेते हैं पेंटिंग के। सबसे पहला क्वेश्चन है, write few lines on the contribution towards art by the Mauryans and the Shungas. ठीक है दोस्त, आपको मौर्यंस ने क्या कंट्रीब्यूशन दिया आर्ट में, इसके बारे में बताना है। जो शुंग वंश ने क्या दिया, डायनेस्टी ने अपना कंट्रीब्यूशन, इस पे एक क्वेश्चन आया हुआ है दोस्त, और ऐसे ही क्वेश्चन पेंटिंग में पूछे जाते हैं। बिल्कुल पांच क्वेश्चन देखो पेपर में पंद्रह सोलह क्वेश्चन आने हैं, बिल्कुल ठीक है। अब पंद्रह सोलह पेपर क्वेश्चन में से अगर छह सात आठ क्वेश्चन भी ठीक हो गए तो पेपर तो यूं ही निकाल दोगे बच्चों। ये बाड़को वाले पेपर ना बहुत इजी भी, अगर कोई एनएस बोर्ड में आ रहा है ना, मेरे से कोई पूछेगा कि भाई कौन से सब्जेक्ट लूं, मैं उनको पेंटिंग ले लो, डेटा एंट्री ले लो, पर चुटके में निकाल दोगे फटाफट। सत्तर साठ साठ नंबर दोस्त उनके प्रैक्टिकल है, प्रैक्टिकल में बच्चा यूं ही पास हो जाता है। जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं उनको भी मैं क्वेश्चन दिखा देता हूँ, आप बोलो भाई मुझे हिंदी मीडियम में दिखा दो। ये देखिए मौर्य और शुंगों के द्वारा कला के प्रति दिए गए योगदानों पर कुछ पंक्तियां लिखिए। अगर दोस्त ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको इंपॉर्टेंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो सिंपल आपको दो चार लाइन में उसका आंसर देना होता है। पेंटिंग के अंदर याद रहे दोस्त, आपको सिर्फ आंसर्स को टू द पॉइंट्स लिखना है, ठीक है दोस्त। कैसे लिखना है? टू द पॉइंट्स लिखना है। और टू द पॉइंट्स का मतलब होता है कि फर्स्ट पॉइंट बना के, सेकंड पॉइंट बना के, एक नंबर में वन पॉइंट, दो नंबर में दो पॉइंट, तीन नंबर में तीन पॉइंट, खत्म मामला, ठीक है दोस्त। एंड कोशिश करना कम से कम शब्दों में आंसर देना, कम से कम मिनिमम वर्ड्स में आपको फुल आंसर दे देना है, है ना। ज्यादा सीट लिखने की या ज्यादा पेज भरने की कोशिश मत करना, मार्क्स कट जाते हैं। अशोक युग में कला के उच्च स्तरीय नमूने मिले हैं हमें। अशोक की मौर्य काल की बात कर रहे हैं हम, उच्च मिले हमें, है ना, जो कि विशाल धरोहर है, उनकी पहचान है। उस युग में तकनीकी दृष्टि से उच्च स्तरीय कला के साथ साथ आम व्यक्ति द्वारा जो भी प्रथाएं, जो देवी देवताओं की दोस्त पूजा की जाती थी, उसको मूर्ति रूप में वहां पे हमें मिला है, उपलब्ध है। तो मौर्य वंशी राजाओं के उपरांत जब संग ने दोस्त शुंग वंश आया तो उनकी राजकीय शक्ति ग्रहण की, उन्होंने सबसे अच्छे तरीके से जो कहते हैं जो सर्वोत्तम, जैसे कि सांची के स्तूप वगैरह हमने देखा, तो ये सभी हमें एग्जाम्पल मिलते हैं उस टाइम में। तो हम कह सकते हैं कि ये जो टाइम पीरियड था ये कला के क्षेत्र में, चाहे वो दोस्त मौर्य काल का था या शुंग वंश का, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था। तो Mauryan art is the art mostly sculpture produced during the period of Mauryan Empire, which was the first empire to rule, at least in theory के दोस्तों हम बात करते हैं, और most of Indian subcontinent, subcontinent की दोस्तों बात करें तो 322 and 185 BC it represented an important transition in Indian art from use of wood to stone. दोस्त सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है जो हम अपने इस टाइम पे ज्यादातर वो यूज जो हुआ करता था, it was royal art, royal art दोस्तों था ये, है ना। सिंपल आपको मेन मेन पॉइंट्स को ध्यान रखना है जो कि मौर्यन किंग्स के द्वारा बनाया जाता था। स्पेशली देखा जाए तो अशोक पिलर, अशोक के द्वारा जो अशोक पिलर, अशोक स्तंभ को बनाया जाना, स्तूप का निर्माण करवाना, केव्स, काफी सारे गुफाओं को बनाना, है ना। तो ये सारे कुछ महत्वपूर्ण या इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं मौर्य एम्पायर के अंदर जो आपको दोस्त इस क्वेश्चन में बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, what are the characteristics of Ajanta paintings. Ajanta की गुफा है, केव्स है, जो कि महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास एक छोटा सा डिस्ट्रिक्ट साइड में है, वहीं पे दोस्त अजंता है। यहाँ पे जो केव्स, जो गुफाएं मिली है, तो यहाँ पे जो पेंटिंग्स मिली हैं उन पेंटिंग्स का भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस है। तो इसके बारे में क्वेश्चन आया और अजंता की दोस्त गुफाओं पे क्वेश्चन आता ही आता है।
यस यस, बच्चे बोल रहे हैं सर लॉकडाउन लगवा दो। वाह भाई, मतलब कि पेपर ना देना पड़े, बच्चे यहीं पास हो जाए, उसके लिए हम लॉकडाउन लगवा दो, देश को खतरनाक अपने खतरे में डाल दे। क्या बात है, क्या बात है, है ना, सही बात है भाई। यानी कि ऐसा ही मत करो यार कि हम अपने फायदे के लिए देश का नुकसान कर दे, है ना। हम देश है तो हम हैं, ऐसा सोचा करो। चलिए, अजंता चित्रकला की लक्षणिताएं क्या है? मुझे लगता है कि दोस्त अगर आप इंग्लिश मीडियम में हो तो बहुत ईजी है, पेंटिंग चुटकी में निकालोगे। हिंदी मीडियम हो ना यार तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा, वर्ड ही समझ में नहीं आता बच्चों को। लेकिन वर्ड हो ना मैं बताने के लिए। देखिए, अजंता चित्रकला की लाक्षणिकताएं, जब ऐसा बड़ा है दोस्त लाक्षणिकताएं है तो इसका मतलब होता है फीचर्स, विशेषताएं बताना है आपको। क्या बताना है? विशेषताएं बताना है। बच्चा यहीं कंफ्यूज हो जाता है और पता नहीं वो सब ये बोलता है कि क्या गाली वाली दे रहा है, लाक्षणिकताएं, क्या महाराष्ट्र बोल रहा है भाई। चलिए, तो यहाँ पे क्या है, महाराष्ट्र में औरंगाबाद जिले के पास एक अजंता की गुफा है। इन गुफाओं का नामकरण वहां के आसपास एक जगह है और उस जगह का नाम था अजिंत, इसी के नाम पे उस गुफा का नाम अजंता पड़ गया। क्लियर है एक पॉइंट ये। पूर्ण और अपूर्ण, यानी कि टोटल गुफाओं को देखें हम तो यहाँ पे टोटल तीस गुफाएं मिली है और इन गुफाओं में से जो कुछ गुफाएं हैं उनका उपयोग किया जाता था, पूजा के स्थान के लिए किया जाता था और उनमें से ज्यादातर मठों के रूप में। मठ मतलब विहार होता है और विहार मतलब क्या होता है? आप बोलोगे बिहारों, जो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, जो बौद्ध धर्म को, बुद्ध भगवान को जो फॉलोवर्स थे, जो उनको मानने वाले थे, तो वो जहां बैठकर उनकी उपासना करते थे, कीर्तन भजन मान लो आप, तो उसको ही विहार कहा जाता है। बड़े बड़े गुफा टाइप में ये हुआ करता था, ठीक है। तो ये कुछ गुफाएं विहारों के रूप में मिली है। अब यहाँ पे देखेंगे हम अजंता की कलाकृतियां दो चरणों में पूरी हुई थी, ये बताना आप सभी को, ठीक है दोस्त। तो प्रथम जो था वो हीनयान चरण में हुई, जिसमें भगवान बुद्ध को प्रतीकों के माध्यम से दर्शाया गया था। दैट मीन्स जो भगवान बुद्ध थे, हीनयान में क्या हुआ था, जो भगवान बुद्ध थे उनको यानी कि जब कह सकते हो जब महात्मा बुद्ध जी के द्वारा जब निर्वाण की मोक्ष की प्राप्ति हो गई थी, तो बौद्ध धर्म दो पार्ट्स में कैटेगराइज डिवाइड हो गया था। एक था हीनयान और दूसरा था महायान। हीनयान जो महात्मा बुद्ध को एक प्रतीक के रूप में मानता है और महायान वो थे जो महात्मा बुद्ध को एक मूर्ति के रूप में पूजा करता है। ठीक है दोस्त, ये हो गया क्वेश्चन आपका हिंदी मीडियम में। मैं जल्दी से आपका एक बार जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स हैं उनको भी दिखा देता हूँ ताकि दिक्कत ना आए। इंग्लिश मीडियम में मैंने कुछ बिल्कुल छोटा सा लिखा है यहाँ पे। They are an example of one of India's unique art, जो दोस्त हम artistic tradition known as rock cut temples. इसलिए दोस्त अजंता की गुफाएं काफ़ी ज़्यादा फेमस है। अगर देखा जाए तो आप इस पिक्चर में देखना, अजंता की गुफाओं में जो पत्थरों से जो मंदिरें बनी हुई हैं और जो वहाँ पे पेंटिंग्स मिली है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ज़्यादा। उस टाइम भी लोग उस तरह की पेंटिंग्स बनाया करते थे, शौकीन है काफ़ी, उनको इतनी नॉलेज थी उस टाइम भी, ये जानना है ना। अजंता कंसिस्ट ऑफ थर्टी केव्स, मैंने आपको बताया था ना कि वहाँ पे तीस गुफाएं हैं। Each dedicated to life of the Buddha. उनमें से दोस्तों कई बुद्धा जी के लाइफ पे, जैसे कि अभी मैंने आपको बोला Vihar, each cave is filled with sculpture, वहाँ पे दोस्तों काफी मूर्तियां भी मिली हैं, वॉल म्यूरल्स भी मिले हैं और सीलिंग पेंटिंग्स भी मिली है, जो कि दोस्त सीलिंग दीवारों में वहाँ पे पेंटिंग मिली है हमें। तो इससे ये पता चलता है कि उस समय के लोग का जो कलाकारी है, जो उनका जो आर्टिस्टियन जो अंदर की जो कला छुपी हुई जो थी, उन्होंने अपनी दीवारों पे दिखाई। और इसका दिखाने का मकसद ये भी था ताकि आने वाली जनरेशन उसको देख सके। और अजंता की गुफा इसलिए काफी फेमस भी है। तो अजंता की गुफा पे दोस्तों क्वेश्चन आता है तो वो मेन सीलिंग पेंटिंग्स के लिए काफी फेमस है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, write a very short note on Hoysala sculpture. ठीक है, चलिए एक बार हम हिंदी मीडियम बच्चों को भी दिखा देते हैं पहले जी। चलिए दोस्तों, होयसाला शिल्प पर अति संक्षिप्त में लिखें। अति संक्षिप्त का मतलब होता है कि बिल्कुल छोटा सा आंसर आपको देना है। होयसाला शिल्प क्या होता है इस पे बताना है दोस्त। ठीक है, देखो दक्षिण के एक प्रसिद्ध राजवंश थे, एक प्रसिद्ध फेमस डायनेस्टी थे, और उन्हीं के नाम के आधार पर होयसल शैली का नाम पड़ा। इस राजवंश का उदय ग्यारहवीं शताब्दी के मध्य से हुआ था, यानी कि ग्यारहवीं शताब्दी का आप कह सकते हो कि एक हजार पचास के आसपास, ठीक है, पचास हजार ईस्वी के आसपास हुआ था। इसका अंत चौदहवीं सदी के मध्य में माना जाता है। चौदहवीं शताब्दी का मतलब तेरह सौ पचास ईस्वी के आसपास। होयसल शैली अपने दोस्त दोस्तों आप देखोगे होयसल डायनेस्टी साउथ में, चाहे चेल, चोल, पांडे, होयसल, एक डायनेस्टी एक वंश का नाम है ये, है। तो होयसल तो इनके द्वारा जो कलाकारियां की गई, जो शिल्प बनाए गए, इसलिए इसको होयसल शैली कहा जा रहा है यहाँ पे। तो होयसल शैली अपने में अपूर्व तथा अति विशिष्ट है। जैसे देखोगे वेलूर में होयसल के मुख्य आदिकालीन मंदिर मिलते हैं। दोस्त आज भी आप गूगल पे सर्च करना, वेलूर के होयसल मंदिर इतने ज्यादा मतलब खूबसूरत, उन पे जो डिजाइनिंग की गई है कसम से बड़ा तगड़ा। और साउथ के अंदर दोस्त ये सारी मंदिरें हैं। तो होयसल मूर्तियों में गहरी खुदाई खुदाई की गई है, पहला पॉइंट ध्यान रखना। उनको दोस्त गहरी तरीके से तराशा गया है। तराश का मतलब एक देखते हो मंदिर पर डिजाइनिंग कैसे होती है, है ना। मंदिर पे दोस्तों अच्छे से मतलब कि जो उनकी गुम्बदें होती है उसमें डिजाइन बना दिया जाता है, और यहाँ पे तराशी करके बनाया जाता है, यानी कि गड्ढा सा कर कर वो निशान बना के डिजाइनिंग कर दी जाती है। कला देखने को मिलता है।
साथ ही इन मूर्तियों में कोमलता, शरीर के अंग की लयात्मकता, यानी कि जो शरीर के अंग है दोस्त, जैसे कि मूर्तियां हैं उसको दीवार पे ही ठीक से डिजाइन किया गया है और जटिल दृश्य देखने को मिलते हैं। ये होता है दोस्त। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं वो भी एक बार जरा इस वाले क्वेश्चन को आंसर को इंग्लिश में देख लें। दोस्त the Hoysala style is named after one of the famous dynasties of the Deccan. दोस्त डेक्कन के ये पूरे जो होयसल डायनेस्टी था पूरे डेक्कन पे इनका राज हुआ करता था, which emerged around the middle of the 11th century and is generally considered to have come to an end in the mid of 14th century. अभी दोस्त मैंने आपको बताया ना, the earliest major Hoysala temples are at Belur के अंदर। मेन जो दोस्त है वो वेलूर में ही है। Hoysala sculptures show deep carving and under cutting. दोस्त वहां पे मैंने आपको बताया जो जिस तरीके से दीवारों को काट कर दीवारों को दीवारों पे ही दोस्त जो डिजाइन बनाया गया, जैसे मान लो ये दीवार है और इसी दीवार पे इसी दीवार को दोस्त काट कर उसको मूर्ति का शेप दे देना, ये बहुत बड़ी बात है। और उस टाइम के लोगों में इतनी, जैसे कि आज तो एडवांस हो चुका सोसाइटी, और उस टाइम ऐसे कर देना भाई बहुत तगड़ा। सॉफ्ट दोस्त काफी है और देखा जाए तो दोस्त डेलिकेटेड है यहाँ पे और इंटीग्रेट डिजाइन इसको बनाया गया है जो कि काफी, अ, आज के जमाने में बनाना दोस्तों काफी कॉम्प्लिकेटेड सा लगता है। क्लियर है आप सभी को? भाई अनुराग जी पैर में नाक क्यों रगड़ना चाहते हो भाई? पैरों में गिरना है तो भाई अपने माँ बाप की गिरो यार, उनसे बड़ा कौन है? बताइए किसी को और कोई डाउट है क्या? हाँ मैं आपको, आपको कोई भी डाउट हो तो मैं लाइव क्लास ले रहा हूँ, आपसे मेरे से डायरेक्ट डाउट्स पूछ सकते हो। हाँ ये जो पीडीएफ में दिखा रहा हूँ सबको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और आंसर वाली, जो हमारे ग्रुप में है उनको तो फ्री में मिल जाएगा मेरे दोस्त ये, क्योंकि ये इसको बनाने में जो, जो जिन हमारी टीम ने फैकल्टी जो जिन्होंने इस पर टाइम दिया है सालों सालों भर का, तो उनको थोड़ा सा पे करना होता है, इसलिए हमने इसको पे रखा है। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाइए। जो ग्रुप में ज्वाइन नहीं है वहाँ पे वहाँ से ले लीजिए आप, वरना जो उनको ग्रुप में ज्वाइन होना है दोस्त मैं आपको पहले बता देता हूँ, जो exam देने जा रहे हैं अपने, आपको सारे नोट्स हमारे फ्री मिलते हैं, आने वाले सभी एग्जाम्स में आपको हेल्प मिलते हैं। प्लस हम दोस्त आपका रोल नंबर ले लेंगे अपने ईमेल आईडी पे, और एग्जाम्स के अंदर जो को पब्लिक बात यहीं बता दूं या ग्रुप में बताऊंगा, जल्दी से ज्वाइन हो जाओ, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। चलिए थोड़ी दोस्त प्राइवेट बात होती है यार, तो प्राइवेट बात नहीं करेंगे। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेम वन रीजन कहाँ का और Pahari school of painting, describe one of the painting of the school. बहुत अच्छा दोस्त क्वेश्चन है ये और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है दोस्त। हाँ जी, तो फोर्थ क्वेश्चन क्या था हमारा, चित्रकला की पहाड़ी शाखा के कोई एक क्षेत्र का नाम लिखिए। दोस्त वहां पे आप देखोगे क्वेश्चन के अंदर स्कूल लिखा हुआ था, स्कूल का मतलब वहां पे शाखा, दैट मीन्स ब्रांच से है, ठीक है, पहाड़ी ब्रांच कह सकते हो, वरना ब्रांच यूज इसलिए वर्ड नहीं किया गया, यहाँ पे एक शाखा वर्ड यूज किया गया है, शाखा। पहाड़ी शाखा के कोई एक क्षेत्र का नाम लिखिए, इस शाखा के कोई एक चित्र का भी वर्णन कीजिए। तो जो चित्रकला की जो पहाड़ी शाखा है, जगह का नाम है भाई, तो पहाड़ी स्कूल सत्रहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के दौरान जम्मू और अल्मोड़ा और गढ़वाल हिमाचल प्रदेश के माध्यम से उप हिमालयी भारत में विकसित और बहुत तेजी से विकास हुआ। मंडप में कृष्ण और राधा स्कूल की पेंटिंग का एक उदाहरण है। ध्यान रखना दोस्त, ये जो स्कूल शाखा, ये जो बता रहा हूं मैं आपको, ये पेंटिंग का नाम जो कि कहाँ पे, जम्मू में, अल्मोड़ा में, गढ़वाल में, हिमाचल प्रदेश में पाया गया है, ये नाम याद रखना। और एक उदाहरण आपसे पूछा गया है तो आपको बताना है मंडप में कृष्ण और राधा की एक पेंटिंग को दिखाया गया है मंडप में, ठीक है, जो कि स्कूल पेंटिंग का एक तगड़ा सा उदाहरण है। बस इतना याद कर लो, काम खत्म आपको। क्लियर दोस्त? अब यहाँ पे मैं आपको इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल बच्चों को दिखा देता हूँ भाई। हाँ जी, the Pahari school developed and flourished during seventeen to nineteen centuries and दोस्त इसका जो मेन है प्लेसेस, वो प्लेस का नाम बताना है, Jammu to Almora, Garhwal in the sub Himalaya Indian through Himachal Pradesh and Krishna and Radha in दोस्त मैंने बताया ना मंडप में, पेविलियन में, is an example of the painting of school. ये दोस्त आपको ध्यान रखना है। क्लियर है दोस्त? फोर्थ क्वेश्चन में काफी जी आया हमारा। चलिए चलिए, कोई आपका डाउट भी रहा हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, मैं आपके डाउट्स भी देख रहा हूँ यहाँ पे, ताकि आपको डाउट्स भी मैं साथ साथ क्लियर, मैं आपको क्लियर करते जाऊँ, आपको कोई डाउट वगैरह ना हो। यस, चलिए, हाँ जी, मैं मैं आपको बता देता हूँ कि इस क्वेश्चंस को अगर आप पढ़ लेते हो तो आपका मोस्टली सिलेबस का पार्ट कवर हो जाएगा। लास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर भी कवर हो जाएंगे, चैप्टर्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके कवर हो जाएंगे, ये आपको ध्यान रखना है। ठीक है दोस्त, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है, write on the method of kolam painting. देखो पेंटिंग है, सब्जेक्ट है, अब बच्चे बोलते हैं कि सर ये तो हिस्ट्री जैसा सब्जेक्ट है। बिल्कुल मेरे दोस्त, हम भारत के अंदर जो भी चित्रकारी या चित्रकला है, जो पेंटिंग समय डिस्कवर हुई है, उसके बारे में हम इस, पूरे इस पेंटिंग में पढ़ते हैं और पेंटिंग को ही डिस्क्राइब कर रहे होते हैं इसमें। ठीक है दोस्त, चलिए अब हमें बताना है कोलम चित्रकला की पद्धति कैसी है, यानी कि दैट मीन्स मेथड कैसा है, कोलम चित्रकला को बनाया कैसे गया, कैसे बनाया जाता था। कोलम रंगोली का एक रूप है, दैट मीन्स कोलम जो है, अगर आपने दोस्त रंगोली देखा होगा तो रंगोली का ही एक रूप है दोस्त। रंगोली भाई देखो यार, हमें भाई डिजाइन विजाइन तो आता ही नहीं यार, है ना भाई, आठवीं क्लास तक ड्राइंग पढ़ाया था। मान लो कोई रंगोली है तो कोलम एक रंगोली टाइप में हुआ करता था, उसको बोला जा रहा है जो चावल के आटे, चाक पाउडर, रॉक पाउडर का उपयोग करते हुए एक रंगोली बनाया जाता था, उसी को दोस्त कोलम रंगोली या कोलम कहा जाता था। ठीक है, एक चीज ध्यान रखना आप सभी को। भारतीय राज्यों जैसे कि तमिलनाडु हो गया, कर्नाटक हो गया, तेलंगाना हो गया, आंध्र प्रदेश, केरला, गोवा, कुछ हिस्सों जैसे कि महाराष्ट्र वगैरह हो गया, इन हिस्सों में ये चित्रकला जो है कोलम बनाने वाली ये पाया जाता है। दैट मीन्स कह सकते हो कि भारत का जो भाग दक्षिण वाला भाग है, भारत के दो दक्षिण भाग में, भारत के साउथ वाले जो स्टेट हैं वहाँ पे इसकी काफ़ी फेमस है दोस्त, और रंगोली बनाने की प्रथा वहाँ पे काफ़ी चलती है। क्लियर है दोस्त? चलिए एक बार हम बात करते हैं पहले अपने प्यारे भाई बहनों दोस्तों के लिए, इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए। Kolam is a form of rangoli that is drawn by using rice flour, chalk, chalk powder और रॉक पाउडर नेचुरली। और दोस्तों हम बात करें यहाँ पे तो जो कलर पाउडर है उसका भी इसमें यूज किया जाता था in the Indian state of Tamil Nadu, Karnataka, Telangana, Andhra Pradesh, Kerala and some parts of Goa और महाराष्ट्र। क्लियर है? एंड सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, व्हाट इज है कांथा। एक्सप्लेन करना है दोस्तों आप सभी को इसको, और काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कांथा क्या है? व्हाट इज कांथा? क्या है भाई कांथा, कौन बताएगा दोस्त? आपने कितने चैप्टर्स पढ़ लिए हैं? आपने चैप्टर्स पढ़ रखे हैं तो क्या आप इन क्वेश्चनों को आंसर दे पाओगे? यहाँ पे जो मैं बता रहा हूँ सभी को, फोर्थ क्वेश्चन समझ में नहीं आया। चलिए भाई, ऐसा कैसे समझ में नहीं आया, अभी फोर्थ क्वेश्चन को लेकर आते हैं हम पीछे दोबारा से। फोर्थ क्वेश्चन ये रहा। फोर्थ क्वेश्चन को मैं फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पे कोई कमेंट कर रहा है उसको समझ में नहीं आया। चित्रकला की पहाड़ी शाखा, पहाड़ी शाखा एक पेंटिंग का नाम है और ये जो पेंटिंग है ये कहाँ पे पाई गई ये बताना है और इस पेंटिंग में है क्या ये बताना है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं ये पेंटिंग कहाँ पे पाई गई है। जम्मू में, अल्मोड़ा में, गढ़वाल, हिमाचल प्रदेश के कुछ एरियाज में ये पाया गया है। डेट मीन्स इनका डेवलपमेंट हुआ था वहां पे। और इस पेंटिंग के अंदर मंडप में कृष्ण और राधा की पेंटिंग को दिखाया गया है। बस कृष्ण और राधा की पेंटिंग को एक मंडप में बैठे हुए दिखाया गया है, बस इतना ध्यान रखना। इसके आगे के पॉइंट्स में थोड़ा मैंने वो डिस्क्राइब किया है, बट कोई बात नहीं, आप एक लाइन ही याद करना बहुत है ये, है ना। वन मार्क्स में क्वेश्चन, वन मार्क्स में आएगा ये क्वेश्चन। इसका जैसे कि आगे मंडप में कृष्ण और राधा के पके और फूलों की झाड़ियों के एक सीरियस के बगीचे में दिखाया गया है, ये सब बताना आपको। क्लियर है आपको, दिक्कत नहीं है किसी को कोई दिक्कत? ए, सालू राजपूत जी समझ में आ गया आप सभी आपको ये फोर्थ क्वेश्चन आपने पूछा था, डाउट ये। चलिए सालू जी को समझ में आ गया, अच्छी बात है ये। हाँ, अब एक यहाँ पे बच्चे, सर ये पेंटिंग सब्जेक्ट है, हम तो यहाँ पे हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, तो क्या हमको पेंटिंग सब्जेक्ट में पेंटिंग भी बनाना होता है क्या? मैं आपको बता देता हूँ। देखिए सबसे पहली बात, ये सब्जेक्ट तो पेंटिंग है और इस पेंटिंग सब्जेक्ट के अंदर आपको हिस्ट्री के अंदर हमें अपने इतिहास में किस जगह पे कौन-कौन से पेंटिंग्स मिले हैं, है ना। चित्र जैसे अजंता की गुफाएं भी हम पढ़ रहे हैं अभी, है ना, पहाड़ी शाखा के बारे में पढ़ रहे हैं, हम कोलम के बारे में पढ़ रहे हैं, तो ये सब हमें डिस्क्राइब करना होता है। पेंटिंग के exam में आपको पेंटिंग कहीं पे भी नहीं बनाना, पेंटिंग के प्रैक्टिकल्स में बनाना होता है, पेंटिंग exam में पेंटिंग नहीं बनाना। और ये पेंटिंग बनाने का पेपर नहीं है, ध्यान रखना। ये हमारे जो इतिहास में जो हमें पेंटिंग्स मिले हैं ये उसको लिखना और उसके बारे में डिस्क्राइब करने के लिए आता है इसके अंदर। सेवेंथ क्वेश्चन है, भारत की कम से कम दो लोक कलाओं की शैली का नाम लिखिए। लोक कला, लोक कला मतलब जो लोगों के लिए ही है, लोगों पे बनी है और लोगों में फेमस है, जैसे फ्लोर पेंटिंग, राजस्थानी लघु चित्रकारी। जो ध्यान रखना, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, फ्लोर पेंटिंग और राजस्थानी लघु चित्रकारी। मैं आपको एक बार इंग्लिश में भी दिखा देता हूँ यहाँ पे। सेवेंथ क्वेश्चन था ना ये, floor painting, Rajasthan miniature painting, ठीक है दोस्त, लघु चित्रकारी। तो name at least two folk art styles. दोस्त देखोगे आप तो हमारा ये फिफ्थ चैप्टर में से ये क्वेश्चन आया हुआ है ये। तो फ्लोर पेंटिंग्स और राजस्थान मिनिएचर पेंटिंग, ये इसके दो एग्जाम्पल हैं, ये आपको ध्यान रखना है।
Next question on the screen, what does the painting night watch, आपको इसके बारे में दोस्त थोड़ा सा डिस्क्राइब करना है, इलस्ट्रेट करना है। Mention the important features of this work. चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं हिंदी मीडियम वाले बच्चों को यहाँ पे लेना चाहता हूँ क्योंकि उनकी क्वांटिटी ज़्यादा है हमारे पास। हाँ जी, नाइट वॉच चित्र क्या है, ये क्या दर्शाता है और इस कार्य की महत्व की लाक्षणिक क्या है। मैं आपको दोस्तों बताया था ना, लाक्षणिकताएं, दैट मीन्स इसके फीचर्स को बताइए। हाँ जी, सबसे पहले बात करते हैं नाइट वॉच चित्र क्या है, इसके पहले हम बात करते हैं। देखो दोस्त, रेम्ब्रा क्या है, रेम्ब्रा एक डच चित्रकार था। नाम क्या बताया मैंने आप सभी को, रेम्ब्रा, रेम्ब्रा, रेम्ब्रा एक डच, डच कहाँ के लोग होते हैं, हम्म, डच कहाँ के होते हैं भाई, डेनमार्क। डच कहाँ के होते हैं, डेनमार्क के, ठीक है, हॉलैंड के। हॉलैंड हो गया दोस्त, डेनमार्क हो गया, यहाँ पे डच लोग, फ्रांस हो गया, यहाँ पे डच लोग पाए जाते हैं। मेनली हॉलैंड के अंदर डच पाए जाते हैं। रेम्ब्रा एक डच चित्रकार था, वह एक यथार्थवादी था। रियलिस्टिक मतलब होता है यथार्थवादी। यथार्थवादी का मतलब होता है कि ऐसे पिक्चर्स बनाना जो आज हमारे प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेट करता हुआ हो। ऐसा नहीं कि ऐसा कोई पिक्चर बनाओ जिसका ना पैर है ना सर है ना कोई आता पता ना देखने में कोई समझ में भी आ रहा है, ऐसा चित्र नहीं। तो ये ऐसे प्रिंट पेंटिंग्स बनाते थे जो रियलिस्टिक है, यथार्थवादी है, दिखने में सच्चा जैसा लगता है, इसका मतलब होता है यथार्थवादी मतलब, ठीक है। उसके अधिकांश चित्रों में हम प्रकाश एवं छाया का रहस्यवादी प्रदर्शन देखते हैं। मैंने बताया ना भाई, रियलिस्टिक बनाते हैं। प्रकाश, सूरज की रोशनी यूं आ रही है, छाया, यानी कि इस तरीके से पेंटिंग बनाते हैं कि देखते ही ये लगे कि पेंटिंग है नहीं तो ऐसा दृश्य है जहाँ पे हम उस जगह पे ही खड़े हों, यानी कि रियलिस्टिक, रियल का फील करवाते हैं, रियलिटी का फील करवाते हैं। इस प्रकार से उसके चित्रों में चित्र की आत्मा का अधिक प्रदर्शन होता है। 1640 से 1642 के बीच रिम्ब्रा ने द नाइट वॉच का चित्रण किया। दैट मीन्स ये जो नाइट वॉच है दोस्त, एक ऐसी चित्र है जो किसने बनाया है, रिम्ब्रा ने बनाया है, जो कि एक डच चित्रकार है, हॉलैंड के अंदर रहने वाला बंदा है। ये कब बनाया था, 1640 से लेकर 1642 के बीच में बनाया था। अब इसको थोड़ा डिस्क्राइब करते हैं। देखिए दोस्तों, ये रहा पॉइंट। यह चित्र एक युवा कप्तान को अपने अधीनस्थ, अधीन मतलब अंडर लेफ्टिनेंट को अपनी कंपनी के गैर सैनिकों को वहां से चले जाने के आदेश देते हुए दर्शाता है। यानी कि ये चित्र क्या दर्शाता है, ये चित्र दर्शाता है कि एक युवा कप्तान है, जो अपने अंडर में जो उसके लेफ्टिनेंट वगैरह हैं, यानी कि जो अधिकारी वगैरह हैं, जो लेफ्टिनेंट वगैरह हैं, को जितने भी ऐसे लोग जो सैनिक नहीं है उनको ये कंपनी छोड़ के चले जाए, ये दर्शाता है। इस चित्र में प्रकाश और छाया का बड़ा प्रभावशाली प्रयोग किया गया है। कप्तान काली वर्दी पर लाल पेटी बांधे हुए है और लेफ्टिनेंट तथा एक छोटी ल, है, लड़की पीली ड्रेस पहने हुए दिखाई देती है। ये रंग भी विजय के प्रतीक है। लड़की की पेटी यानी कि जो बेल्ट है, पेटी है बेल्ट जो है, से एक सफेद मरा हुआ चूजा लटका रहा है और जो दुश्मन की पराजय that means हार को दर्शा रहा है कि दुश्मन हार गया है, उसको दर्शा रहा है। एंड पृष्ठभूमि में एक ड्रम बजाने वाला, यानी कि बिल्कुल बॉटम में जमीन पे एक ड्रम बजाने वाला सिपाही को दर्शाया गया है जो गति और शक्ति भरने के लिए खड़ा हुआ है। यह चित्र अभिव्यक्ति के साथ पारंपरिक सैन्य चित्रों का एक उत्कृष्ट उदाहरण है। तो यही क्वेश्चन अगर आप पेंटिंग से समझोगे, दैट मीन्स आप नाइट वॉच की पेंटिंग को देख के एक बार समझोगे तो कभी भूलोगे नहीं, क्योंकि मैं आपको यहाँ पे थ्योरी पार्ट जल्दी से समझा रहा हूँ, कल ही exam है इसलिए। द पेंटिंग को हम डिस्क्राइब करें तो यंग जो कैप्टन है, कैप्टन वो ऑर्डर देता है अपने लेफ्टिनेंट और जितने भी जो सिविलियंस होते हैं उनको, प्लस कहने का मतलब ये है कि दोस्त जो सैनिक नहीं है उनको छोड़ के चले जाए वो यहाँ से इस जगह को, इसके बारे में बताएगा। तो the painting shows effective use of light and shadows. The captain is dressed in the black with the red sash. क्या पहना उसने ये बताया गया है। ठीक है दोस्त, इस क्वेश्चंस को अगर आप देखोगे, पेंटिंग को देखोगे, नाइट वॉच की पेंटिंग आप गूगल पे सर्च करना, हाँ, और वहां से एक बार समझ लेना। ठीक है, एक बार दोस्त पेंटिंग का जो आपको बता रहा हूँ ये वाला क्वेश्चन, नाइट वॉच पेंटिंग देख लेना एक बार, समझ में आ जाएगा आप सभी को, वहां से देख लेना। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, describe the famous painting birth of Venus, what does Venus symbolize in this painting. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम। ये वाला क्वेश्चन एक बार हम हिंदी में भी देख लेते हैं। प्रख्यात चित्र बर्थ ऑफ वीनस का वर्णन कीजिए। इस चित्र वीनस क्या संकेत करना करता, क्या संकेत करता है वीनस? ठीक है, तो प्राचीन ग्रीक कलाकारों की प्रेरणा से बनी यह कलाकृति पुनर्जागरण की, पुनर्जागरण एक ऐसा काल था जब साहित्य, स्क्रिप्चर्स का एंड दोस्त कह सकते हो कि नए नए इन्वेंशन हो रहे थे, तो ऐसा काल पुनर्जागरण, रिनेसा कहा जाता है इसको। तो पुनर्जागरण की सबसे बड़ी मिसाल है। इस चित्र में ग्रीस की प्राचीन देवी वीनस को सीपी में से पैदा करते हुए दिखलाया गया है। दैट मीन्स फिर से बता रहा हूँ दोस्त, ग्रीस यूरोप का एक कंट्री है, उसका नाम है, और ग्रीस की एक बहुत एंशिएंट एक देवी है जो बहुत पुराने टाइम में उनकी पूजा की जाती थी, उसी देवी को वीनस कहा जाता था, जो कि एक सीपी, सीपी देखो तो खोल सा सीपी सा होता है, उसमें से पैदा हो रहे हैं है, उस पेंटिंग में ये दिखाया गया है। किस पेंटिंग में है? बर्थ ऑफ वीनस, बर्थ यानी कि जन्म लेना, वीनस का जन्म हो रहा है, इसको दिखाया गया। निर्वस्त्र देवी यानी कि वो बिल्कुल यानी कि कपड़े में नहीं है वो, है ना, नग्न अवस्था में निर्वस्त्र है। देवी सांस्कारिक प्रेम के स्थान पर आध्यात्मिक प्रेम को निरूपित करती है। दैट मीन्स जो वीनस है वो सांस्कारिक प्रेम, आज का जो प्रेम है ना जो समाज में जो फिजिकल ज्यादा है, यानी कि लोगों को आज लोग के किसी के शरीर से ज्यादा प्रेम है, है ना, जिसको आज हम हवस कह देते हैं, ऐसा प्रेम कहाँ है यार जो रूह से प्रेम करे। एंड इसलिए इन्होंने जो वीनस इन्होंने क्या किया, आध्यात्मिक जो आध्यात्मिक है, स्पिरिचुअल जो है, उस लव पे इन्होंने ज़्यादा जोर दिया है। सौंदर्य तथा सत्य के प्रतीक के रूप में वह वीनस यानी कि वीनस क्या करती है, एक पूरी वयस्क स्त्री के रूप में दिखाई देती है। इसी चित्र में एक ऋतुओं की देवी भी बनी है जो कि वीनस को फूलों से यानी कि बिल्कुल फूलों से बिल्कुल सजाकर बताया गया इसके अंदर कपड़ा देती है जिससे वह अपना शरीर ढक सके। दैट मीन्स इस चित्र के अंदर ऋतु, जो दोस्त हमारे ऋतु हैं, जितने भी हमारे सीजन है, उसकी एक देवी है। ये देवी क्या करती है, वीनस को फूलों से कढ़ा हुआ एक कपड़ा देती है ताकि वो अपने शरीर को ढक सके, ये इसमें बताया गया है। दूसरी ओर पवन देव जैसे देवदूत वायु को प्रभावित करते हुए दिखाई देते हैं। वीनस इन दोनों के बीच में विन्यासशील मुद्रा में खड़ी है, जिसको देखकर प्राचीन गोथिक कला तथा मूर्तियों का स्मरण होता है। दोस्त इस तरीके से जो ऊपर के पॉइंट्स है, यही दो तीन पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है बस। एक बार बच्चे इंग्लिश मीडियम वो भी देख लें यहाँ पे। द पेंटिंग शोज द, क्या दोस्त क्या सोच करता है ये मेन जो है, goddess of love and beauty. दोस्त ये जो वीनस है, जो आपको बता रहा हूँ मैं वीनस के बारे में, ये वीनस जो कि एक देवी है, कहाँ की, ग्रीस की, एंशिएंट ग्रीस में इसकी इनकी पूजा भी की जाती थी। इनको भगवान माना जाता है लव एंड ब्यूटी का, वीनस को, इसलिए दोस्त आज भी काफी फेमस है ये। The Romans knew her as Venus, यानी कि जो रोमन्स हैं उनको एक वीनस के नाम से जानते हैं। While for the Greeks she was a Aphrodite. She stands tall and naked at the center of the canvas, looking क्या दोस्त एथरियल एंड लुमिनियस। देखने में दोस्त अगर आप देखोगे, आपके मैंने बताया ना कि ये नग्न अवस्था में है, कपड़े नहीं पहन रखा है इन्होंने, उस अवस्था में इनको दिखाया गया है। अ सिंबल ऑफ ब्यूटी, इनको एक ब्यूटी के सिंबल के रूप में दिखाया गया है। ये दोस्त इंपॉर्टेंट लाइन है। Who is both physical and spiritual, physical and spiritual. If you believe the, किसमें दोस्त है, निपुल जो देखोगे नियोप्लेटोनिक में अगर आप बिलीव करते हो, नियोप्लेटोनिक में फिलोसफर्स में। तो आप कह सकते हो दोस्त कि इस टाइम पे अगर देखा जाए तो जो इनकी ब्यूटी थी is a way to elevate the human spirit and get closer to the divine. That means इनकी ब्यूटी एक इंसान को स्पिरिचुअलिटी से, आध्यात्मिकता से जोड़ने में काफ़ी हेल्प करती है। वीनस ऐसी ऐसी देवी जो दोस्त कह सकते हो कि लव एंड ब्यूटी की देवी कही जाई, कही कही जाने वाली, और लोगों को स्पिरिचुअलिटी, आत्मा का परमात्मा से मिलन हो, इसको जोड़ने वाली एक देवी कहलाई। तो दोस्त इनका काफी यस यस तो दोस्त ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, ये क्वेश्चन आपके ध्यान में याद रखना है। चलिए, what are the special interest of the impressionist to point दोस्त किसमें, लैंडस्केप में। लैंडस्केप चित्रांकन करने में सामान्य तौर पे प्रभावित की खास दिलचस्पी क्या होती है? दोस्त लैंडस्केप चित्रकार चित्रांकन की बात करेंगे हम। एफ एन सोजा ने धार्मिक तथा सामाजिक विचारों को भी अपने चित्रों में स्थान दिया। लैंडस्केप इन दोस्त देखा जाए जो लैंडस्केप इन रेड का उनकी प्राकृतिक चित्रण वाली कृति में विशेष स्थान है। दोस्त एफ एन सोजा ने धार्मिक और सामाजिक जिनका संबंध, जिनका रिलेशन रिलीजन और सोसाइटी के विचारों से है, इसके नाम पे उन्होंने एक चित्र बनाया जिसको उन्होंने नाम दिया, क्या नाम दिया उन्होंने? लैंडस्केप चित्र का उन्होंने नाम दिया। यह एक प्रयोगात्मक शहरी दृश्य का चित्र है, यानी कि प्रैक्टिकली एक शहर का एक चित्र है, ये सिटी का एक, एक पेंटिंग कह सकते हो आप। चित्रकार ने शहर जैसा रूप दिखाने की कोशिश की है जो सिवाय जंगल के कुछ भी नहीं है। उनके शहरी प्रकृति चित्रों में शहरों की रहस्यमय प्रकृति का चित्रण होता है। सुलेखीय रूप में रेखाओं को रंगों के साथ बड़े अच्छे तरीके से संयोजित किया जाता है और इस संयोजन में रंग तथा आकार अलग-अलग उभरते हैं। That means इस चित्र में जो मुख्य रूप से लाल रंग का प्रयोग किया गया है, तथापि इधर-उधर हरे रंग के छींटे भी डाले गए हैं। किसी भी परिदृश्य का नियम नहीं माना गया है, तथापि स्थान की गहराई चित्र में स्पष्ट रूप से दिखाई देती है। जब दोस्त ये लैंडस्केप वाला क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम के अंदर, तो सिंपल ये बताना है कि इस चित्र के अंदर शहरी प्रकृति चित्रों का वर्णन किया गया है, वो भी रहस्यमय तरीके से, यानी कि शहरों को दिखाया गया है कि एक शहर किस टाइप में डिजाइंड है और किस तरीके से बने हैं, है ना, उनका मेन स्ट्रक्चर और आकार दिखाया गया है, रंग क्या प्रयोग किया गया है ये आपको पता है। ठीक है दोस्त, यही क्वेश्चन एक बार हम इंग्लिश मीडियम में देख लेते हैं। ये रहा दोस्त क्वेश्चन, ये वाला landscape painting also known as landscape art is the क्या है दोस्त, depictions of landscape in the art natural scenery, दोस्त एक नेचुरल सीनरी जैसा मान सकते हो आप, सच एंड है माउंटेन्स, वैलीज, ट्रीज, रिवर्स, Rivers and forest, especially where the main subject is a wide view with its elements arranged into a coherent composition. इस टाइम में दोस्त देखा जाए तो इन सब चीजों को एक सिटीज में, एक फॉरेस्ट में, इन सब चीजों को ये कवर करती है। In other works landscape backgrounds for figures can still form an important part of the work. Sky is almost always, क्या होता है ये दोस्त, included in the view and weather is often an element of the composition. That mean दोस्त इसके अंदर, ए, बादलों को इस तरीके से शामिल किया गया है जिनमें मौसम को दिखाया गया है, शहरों की सुंदरता को बताया गया है, इन सभी को दोस्त दिखाया गया इस पूरे पेंटिंग के अंदर। इसलिए दोस्त ये क्वेश्चन जब आता है तो लैंडस्केप में आपको ये सारी फीचर्स के बारे में बताना है। Write a critical note on still life with onions of, तो किसमें दोस्त में। चलिए तो एक बार इस क्वेश्चन को देख लेते हैं हम। 10 क्वेश्चन ही दोस्त मैं आपको इस वीडियो में करवा रहा हूँ, बाकी के सभी क्वेश्चन के आंसर को जैसे मैं आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ सेम इस तरीके से पढ़ लेना है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है गोल्डन सीरीज की, ये गोल्डन सीरीज है, हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में आपको लिंक नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, और जो ग्रुप में उनको ये फ्री में मिल गया जो हमारे ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन हो चुके हैं। तो आगे की सभी फैसिलिटी को आप लेने के लिए प्लीज ग्रुप को ज्वाइन कर ले, पास की गारंटी मेरी आप सभी के जो ग्रुप में बच्चे ज्वाइन कर रहे हैं। सीजने का स्टिल लाइन है, स्टिल लाई ओनियन पर एक विचार कीजिए, बताना दोस्त। देखो पॉल सेजा, कौन? पॉल सेजा दोस्त, ठीक है, नाम याद रखना ये। इस टाइम पीरियड में उत्तर प्रभाववादी युग का कलाकार था जिसने अपनी अभिव्यक्ति के लिए नए साधनों की खोज की थी। उसके चित्र स्टिल लाइफ विद ओनियंस में, यानी कि दोस्त ये जो ओ पॉल सेजा ना, ये बंदा पॉल सेजा, पॉल सेजा, इस बंदे ने क्या किया था, एक चित्र बनाया था और इस चित्र का नाम इसने दिया स्टिल लाइफ विद ओनियंस। में एक जैसा रंगों के भिन्न भिन्न इन्होंने अलग अलग तरह के दूसरे चित्र बनाए, इसमें प्रकाश को दिखाया है ना, लाइट्स को दिखाया, छाया शैडोज को दिखाया और काफी मतलब कि उसको एक अट्रैक्टिव इसने बना दिया। रंगों के आंतरिक संबंधों को दर्शाने के लिए उसने साधारण रंगीन स्पष्ट, देखते हो कभी कभार पेंटिंग इस तरीके से बनता है ना, कभी कभार को देखने में लगता है और बाप रे कैसे बना दिया इसे, है ना। उसकी कलाकृतियों में सही, सीधे और समतल स्तर पे त्रिविमीय आकारों का सुंदर विन्यास है। लाल और पीले रंगों से इन्होंने प्रकाश में कंपन पैदा किए, बिल्कुल वाइब्रेट से पैदा कर दिया लाल और नीले रंग में। देखते हो कैसे इस प्रकार नीले तथा सफेद रंगों के कपड़ों की पर्याप्त संख्या से हवा तथा अंतरिक्ष का आभास कराया गया है। ठीक है दोस्त, एक बार इसको इंग्लिश में भी देख लेते हैं। ये रहा दोस्त, from the same period as the anti architectural festive still life with organs, जहाँ दोस्त यहाँ पे orange and apples, perhaps a bit earlier, the exact dates of Cézanne's work are not known. अभी तो ये तो पता नहीं है कि कब ये काम किया गया था।
स्टिल लाइफ विद ओनियंस वाला ये पेंटिंग कब बना था, but is this still life which क्या है दोस्त, है कि इस टाइम देखा जाए तो इसको बनाने में जैसे कि या इस पेंटिंग को करने में इन्होंने जो यूज किया जैसे कि ब्रॉड काफ़ी वेयर पे, वॉल पे, क्लोज पैक पे, है ना, कर्व्स पे, टाइटल फॉर्म्स में, एंशिएंट फ्री वेजिटेशन में, काफ़ी जगह दोस्तों इन्होंने इस पेंटिंग को बनाया और क्लाइमेक्स का व्यू दिया। जैसे कि आप देखोगे इस समय कि कोई भी हम नेचुरल ब्यूटी को दिखाते हैं तो उसमें अगर हम उस पेंटिंग को, इस चित्रकारी को टोटली रियलिस्टिक और बिहेवियरल तरीके से हम उसको प्रेजेंट करते हैं तो देखने में बिल्कुल वो नया और बिल्कुल लगता है कि वाह भाई ये क्या पेंटिंग बनी हुई है, जिसमें हम रंग और कलरों का प्रयोग अलग तरीके से करते हैं। ये है दोस्त बनाया हुआ पेंटिंग जो कि हमारे नेचुरली और कह सकते हो कि आ, कि ऐसा पेंटिंग बनाया गया और ऐसा पेंटिंग दर्शाया गया जो कि एक तरफ से क्या है, स्टिल विद ओनियंस, है ना, विद ओनियंस कैसे ठहर गया है उसके बारे में बताते हैं। चलिए क्लियर है? हाँ जी, देखो आज इस पेपर के अंदर मैं जल्दी से आपको ये पेपर दे के जा रहा हूँ, आपको जल्दी से जैसे मैं आपको यहाँ पढ़ा रहा हूँ जल्दी से सारे क्वेश्चन और आंसर को रीड आउट कर लेना है। दोस्त मुश्किल से आपको डेढ़ से दो घंटे लगने वाले हैं इस पूरे पेपर को खत्म करने में। जल्दी से दोस्त पूरा पढ़ लीजिए एक बार आप। देखो पूरे क्वेश्चन यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन है। Write a very short note on persistence of memory, है ना, राइट एंड दोस्त मेन जो आया ये राजा रवि वर्मा के ऊपर आया ये, एंड इसके बारे में बताना है आप सभी को। ये सारे लास्ट ईयर क्वेश्चन पेपर से उठाए गए हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। प्रोग्रेसिव आर्टिस्ट ग्रुप, इसके बारे में दोस्त बताना है आप सभी को। And write on the technique of graphics, ये देखिए भाई। अब नीचे आ जाओ। Write a note about the characteristics of the Gupta periods. दोस्त काफ़ी बड़ा इनका कंट्रीब्यूशन रहा है गुप्ता पीरियड्स का, चाहे वो सोने के कॉइन्स में या आप कह सकते हो कि स्कल्पचर्स में, पेंटिंग कलाकार्स में, चित्रकारी में बहुत बड़ा इनका योगदान रहा है, कंट्रीब्यूशन रहा है, उसको बताना है। Write a short note about the dancing girl of the Indian Indus valley, बहुत इंपॉर्टेंट ज़्यादा क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। इंडस वैली भी क्वेश्चन जो डांसिंग गर्ल है इस पे दोस्त क्वेश्चन आता ही आता है, ध्यान रखना है आप सभी को। डांसिंग गर्ल पे क्वेश्चन आता है, डांसिंग गर्ल देखना है जो कि हड़प्पन सिविलाइजेशन से हमें ये मिला था, हड़प्पा सभ्यता से हमें मूर्ति मिली थी ये।
डांसिंग गर्ल की, जो कि जिसमें एक देवी को, एक एक स्त्री को, एक लड़की को नाचते हुए दिखाया गया है, उस मूर्ति को डिफाइन करना है आप सभी को। Who built the sun temple of Konark, किसने बनाया ये, इस पे क्वेश्चन आया हुआ है ये, इसको डिस्क्राइब करना है। दोस्त हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम दोनों में ही है ये, क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर कर आना है। शॉर्ट वर्ड में, शॉर्ट बिल्कुल कम शब्द में सटीक आपको आंसर देना है। एंड हिंदी और इंग्लिश दोनों में है दोस्तों मेरे पास ये, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन, इसका आप डाउनलोड कर लो और जल्दी से इसको पढ़ डालो। बहुत ईजी पेपर आता है पेंटिंग का, एक से डेढ़ घंटे में दोस्तों exam से दस, एक से डेढ़ घंटे पहले ही पढ़ लोगे ना, इजीली दोस्तों पूरा पेपर आप निकाल दोगे। क्लियर दोस्त, कोई दिक्कत? चलिए तो चलिए दोस्त, अब मैं आपको थोड़ा छोड़कर जा रहा हूँ आप पे, आपके ऊपर जल्दी से इसको पढ़ डालना, जिसके पास नहीं है इसको नीचे से डाउनलोड कर लेना। इस वीडियो को, इस क्लास को अटेम्प्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। मैं मिलूंगा दोस्त नेक्स्ट वीडियो के अंदर, अपना प्यार यूं ही बनाए रखना। जो भी हमारे ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन नहीं हुआ है प्लीज ज्वाइन हो जाना, लिंक नीचे वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना। आगे आने वाले टाइम में दोस्त ऐसे धमाकेदार वीडियो लेकर आने वाला हूँ मैं। आपको पेपर में पास करवाना है मुझे, तो मुझे रिस्पॉन्सिबिलिटी, मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि टाइम टू टाइम मैं आपको अपडेट करूँ और ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चैप्टर्स जल्दी से मैं क्रैश कोर्स की तरह खत्म करवाऊँ ताकि पेपर में आप पास हो जाओ। कल पेंटिंग exam फाड़ कर आना, फोड़ कर आना है, ठीक है, मुझे से आना है। चलिए दोस्तों मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। जय हिंद जय भारत। कहने से पहले एक बात और बता दो दोस्त, अभी मैंने सिर्फ दस क्वेश्चन ही सॉल्व करवाए हैं, इसको पूरा आपको देखना है, लेकिन दस क्वेश्चन पढ़ के चले जाऊं बोले कुछ आया ही नहीं है। तो पूरा पेपर ये जो आपको दिया जिसमें मैंने पूरा गोल्डन सीरीज, इसको पूरा पढ़ लेना आपको, ठीक है। चलिए बेस्ट ऑफ लक, स्वेटर। चलिए टेक केयर, बाय बाय, टाटा, जय हिंद जय भारत।